आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में बोल रहा है how will the diffraction how will the patterns in the single slit diffraction change if the width of the slit is decrease. देखिए गाइस, यहाँ पे बोल रहा है ये हमारा सिंगल स्लिट है, ठीक है, और ये इनके बीच की डिस्टेंस, ओके, ये हमारा स्क्रीन है जिस पर हम लोग डिफ्रैक्शन पैटर्न देखते हैं और ये हमारा सिंगल स्लिट है। मान लेते हैं इसके बीच की डिस्टेंस जो है वो डी है, ओके। बोल रहा है कि अगर डी की वैल्यू को घटा दिया जाए तो फिर डिफ्रैक्शन पैटर्न में क्या चेंजिंग आएगी, ओके। डिफ्रैक्शन पैटर्न में सबसे पहले होता क्या है देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये डिफ्रैक्शन पैटर्न है तो हमें यहाँ पे सेंटर में एक सेंट्रल मैक्सिमा मिलता है और उसके बाद से जो इंटेंसिटी होती है वो कंटिन्यूअसली घटती है, ओके। यहाँ पे इसका मतलब बाकी सारे जो मैक्सिमा होते हैं उनकी इंटेंसिटी जो होती है सेंट्रल मैक्सिमा के रिस्पेक्ट में काफ़ी कम होती है, ओके। लेकिन मिनिमा जो है ये यहाँ पे देख सकते हैं, मिनिमा का मतलब होता है सिंपली इंटेंसिटी जो होगी वो बहुत ही कम होगी, नेग्लिजिबल होगी, ओके, इंटेंसिटी जीरो कह सकते हैं। तो ये मिनिमा होते हैं और ये मैक्सिमा होते हैं, ओके। अब देखिए यहाँ पे ये जो ये जो डिस्टेंस होता है, थिकनेस इसको कह सकते हैं, सेंट्रल फ्रिंज की जो थिकनेस होती है, ओके, सेंट्रल फ्रिंज की थिकनेस को हम लोग यहाँ पे कह देते हैं डब्ल्यू, ओके, सेंट्रल फ्रिंज की थिकनेस को डब्ल्यू कह देते हैं। तो इस डब्ल्यू की जो वैल्यू होती है वो होती है two lambda by B into D, ठीक है। और बी और डी क्या है यहाँ पे देखिए, सॉरी गाइज, यहाँ पे D, D, okay, two lambda by D into D, जहाँ पे डी जो है वो इस स्लिट से इस स्क्रीन की डिस्टेंस है डी, और लैम्डा जो है उस लाइट की वेवलेंथ है जो हमने यहाँ पे यूज किया हुआ है, ओके, और डी यहाँ पे स्लिट की विड्थ है, हम लोगों ने देखा है, ओके। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो विड्थ है इस सेंट्रल मैक्सिमा की वो two lambda D by D है। अगर हम लोग स्लिट की विड्थ को घटा रहे हैं, डी की वैल्यू को अगर हम लोग कम कर रहे हैं, तो जो सेंट्रल मैक्सिमा होगा इसकी जो विड्थ होगी वो बढ़ जाएगी, ठीक है। अगर डी की वैल्यू को हम लोग बहुत ही कम कर दें तो ये ऐसा हो सकता है कि ये पूरा स्क्रीन ही ब्राइट हो जाए और हमें कहीं पे मिनिमा दिखे ही नहीं, ठीक है गाइज। तो सिंपली डी की वैल्यू को अगर हम लोग घटाएंगे तो इसका क्या इफेक्ट आएगा, विड्थ जो होगी सेंट्रल मैक्सिमा की वो बढ़ जाएगी, ठीक है गाइज, सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ बढ़ जाएगी, यानी हो सकता है कि ये पूरा जो स्क्रीन हो वो हमें ब्राइट दिखे अगर डी की वैल्यू को हम लोग बहुत ज़्यादा कम कर दे तो, ठीक है। दूसरा इसका क्या इफेक्ट आएगा गाइज, क्योंकि ये जो स्लिट है इससे कितनी लाइट पास होती है इस बात पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। ये स्लिट है, अगर स्लिट की डी की वैल्यू अगर ज़्यादा होगी तो ज़्यादा लाइट पास करेगी, और डी की वैल्यू अगर बहुत ही कम हो जाती है तो इससे बहुत ही कम अमाउंट में लाइट पास करेगी, ठीक है। इसका मतलब अगर डी की वैल्यू को हम लोग घटाते हैं, ठीक है, डी की वैल्यू को अगर हम लोग डिक्रीज करते हैं तो जो इंटेंसिटी होगी आई वो भी घट जाएगी, ठीक है गाइज, जो इंटेंसिटी होगी वो घट जाएगी, बट जो थिकनेस होगी विड्थ सेंट्रल फ्रिंज की वो बढ़ जाएगी। तो होप आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।